अब आइए, <clears throat> वक्त आ चुका है जब आप अपनी या अपनों की कुंडली खोलकर देखें कि कहीं आपकी कुंडली में कोई पितृ दोष तो नहीं बन रहा है। इसके लिए आपको अपनी कुंडली के फिफ्थ हाउस को देखना पड़ेगा। वहाँ पर अगर सूर्य राहु, राहु और शनि, शनि और केतु ये विराजमान है, या चांडाल दोष गुरु राहु का बना हुआ है, गुरु केतु का बना हुआ है, तो समझ लीजिए कि आपके कुंडली में पितृ दोष बन चुका है और यह आपके संतान की वजह से आया है जो पिछले जन्म से ट्रांसफर होता है। और इस जन्म में भी आप अपनी संतान की कुंडली खोलकर देखोगे तो उनमें वही दोष वापस आ जाता है। इसलिए समय रहते इन ग्रह दोषों के साथ साथ पितृ दोष की भी निवृत्ति होनी चाहिए। इसके लिए मैं अलग से बहुत सारे उपाय देता हूं, उनको भी जरूर आपको अपनाना चाहिए। लेकिन पितृ दोष अगर कुंडली में बनता है तो कुछ नहीं भी कर पाए, पितरों के लिए तर्पण जरूर करें। साथ में आप हो सके तो रसोई घर में तेल का दीपक अपने पितरों के नाम से रोज शाम को जरूर जलाएं। इसी उम्मीद, विश्वास और प्रार्थना के साथ अपनी जुबान को विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।